हेलो गाइस, मैं हूं राजन वर्मा और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल ABC classes. आज आपको इस वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है। वो क्यों मज़ा आने वाला है कि जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं, UPSSSC VDO भर्ती जो कैंसिल हो गई है आपकी, उससे संबंधित एक एक प्रश्न, मतलब एक एक प्रश्न का मतलब समझ रहे हैं, आपके मन में जो भी प्रश्न है उन सभी प्रश्न का निवारण आपको यहाँ मिलने वाला है। ठीक है, तो बिल्कुल आराम से बैठिए और इस वीडियो का मज़ा लीजिए। आपको आपकी एक एक क्वेरीज को मैं दूर करने वाला हूँ। तो जितना मैं बता रहा हूँ शुरू से आप देखते चलिए, एक एक चीज़ आपको क्लियर हो जाएगा। कितने बच्चों ने फॉर्म भरा, कितने बच्चों ने पेपर दिया, सैलरी कितनी मिलती है, कट ऑफ कितना गया था, ट्रिपल सी कब तक का वैलिड होगा, प्रीवियस ईयर पेपर कहाँ से मिलेगा, उसका आंसर की कहाँ से मिलेगा, कट ऑफ पहले से कम जाएगा कि क्या होगा, सब कुछ यहाँ मिलने वाला है आपको। ठीक है, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए, ये रहा उत्तर प्रदेश अधीनस्थ चयन सेवा आयोग लखनऊ, विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार अट्ठारह। ठीक है, ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि भी आप देख लो। ठीक है, ये सब है और अंतिम तिथि आपकी दो हज़ार अट्ठारह थी। खैर यहाँ पे कुछ खास नहीं है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है ना, आपको एक एक स्लाइड में कुछ ना कुछ खास मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है ना, चलिए यहाँ पे मैं बताता हूँ। देखिए मैंने बस छाट छाट के इम्पोर्टेंट चीज़ें रखी हैं। ठीक है ना, देखिए अब यहाँ पर ये वाला देखिए, निदेशक पंचायती राज उत्तर प्रदेश लखनऊ, है ना, ग्रेड पे बावन सौ से दो हज़ार बीस हज़ार दो सौ है, दो हज़ार ग्रेड पे। ठीक है, सबको पता है। सीटें कितनी थी, पंद्रह सौ सत्ताईस। अब ये स्थायी का मतलब तो सब जानते हैं कि भैया स्थायी मतलब नौकरी में हमेशा रहोगे। ठीक है, अगला देखो, अगला क्या है, निदेशक समाज कल्याण उत्तर प्रदेश। ठीक है ना, इसमें तीन सौ बासठ पोस्ट है। ठीक है, यहाँ पे अस्थायी लिखा हुआ है। क्या किसी के मन में सवाल उठा, क्या किसी के मन में सवाल उठा? यह है ग्राम पंचायत अधिकारी, यह है gram vikas adhikari और यह है समाज कल्याण पर्यवेक्षक। तो gram vikas adhikari, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर, ठीक है, क्या ये अस्थायी है, मतलब परमानेंट नहीं है? बच्चों आपको इसका जवाब दे देता हूँ, यहीं के यहीं दे देता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। स्थायी में भी आपको दो साल और यहाँ पे भी आपका दो साल, दो साल का प्रोबेशनरी पीरियड होता है। ठीक है ना, दो साल आप जो काम करेंगे उसमें अगर सवाल उंगली उठाई जाती है, है ना, या किसी किसी अधिकारी ने आपके खिलाफ कंप्लेन किया तो आपको हटाया जा सकता है। दो साल के बाद ही आप स्थायी होगे, यहाँ पे भी यहाँ पे भी। ठीक है ना, शुरू में कहीं पे भी आप स्थायी नहीं रहते हो। हालांकि एक बार नौकरी लगने के बाद कोई बाहर नहीं होता है। ठीक है, ये रहा आपका टोटल पोस्ट उन्नीस सौ तिरपन। ठीक है बच्चों, चलते हैं अगले स्लाइड पे। अगली स्लाइड के बारे में देखते हैं क्या जानकारी है। यहाँ पर महिलाओं के लिए खुशखबरी, महिलाओं के लिए खुशखबरी, हमारी महिलाएं गर्ल्स है ना, देखिए उनके लिए क्या खुशखबरी है भाई। ग्राम पंचायत अधिकारी, ठीक है, ग्राम पंचायत अधिकारी, इसमें 305 पोस्ट महिलाओं के लिए आरक्षित है। उसके बाद है gram vikas adhikari, उसमें महिलाओं के लिए 72 पोस्ट आरक्षित है। समाज कल्याण पर्यवेक्षक महिलाओं के लिए 12 पोस्ट आरक्षित है। तो भाई महिलाओं में कोई लड़का नहीं घुस सकता है, उनकी जितनी सीटें हैं उनके टक्कर केवल उसी में है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे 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 देखते हैं क्या है। आइए अब आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही इम्पोर्टेंट, ठीक है ना। देखिए एक बार जल्दी से देख लेते हैं आप लोगों को क्या चीज़ चाहिए था, मतलब ट्रिपल सी चाहिए था और इंटरमीडिएट चाहिए था, यही तीनों में चाहिए था, ठीक है ना। फालतू कहीं नहीं समय बर्बाद होगा आपका, ठीक है। आइए एज वाला तो भाई जिन्होंने फॉर्म भर लिया है तो एज वाले से कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। आइए अब देखते हैं इसका पाठ्यक्रम क्या था, परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या था, इस पे जोर डालते हैं, ठीक है ना। देखिए चयन का आधार जो है तीनों के लिए, ठीक है ना, क्या था, लिखित परीक्षा है, ठीक है। अब इसमें क्या है आपका भाई, लिखित परीक्षा में क्या होना है, देखिए 300 अंकों का लिखित परीक्षा था, 50-50 क्वेश्चन तीन खंडों में थे, ठीक है। पहला हिंदी है 50 क्वेश्चन, और मतलब एक क्वेश्चन 2 नंबर का, 100 नंबर का पेपर। दूसरा रीजनिंग है, रीजनिंग में ही ये सिंपल सिंपल मैथ डाल देते हैं, मतलब 50 क्वेश्चन। तीसरा जीएस है जो कि बहुत कम लोगों की अच्छी होती है, 50 क्वेश्चन, और ये रहा आपका 100-100 नंबर का, और ये हो गया टोटल 300 नंबर। अरे लास्ट तक देखिएगा तभी तो आपको पता चलेगा कट ऑफ कितना गया रहा बाबू, हाँ कितना गया रहा, तभी तो तैयारी जोर शोर से कर पाएंगे। ज़रा निगेटिव मार्किंग पे भी नज़र डालिएगा, क्या कह रहा है, परीक्षा हेतु निगेटिव मार्किंग दिए जाने की भी दिए जाने का भी प्रावधान है। दो पर दो प्रश्न गलत होने पर एक सही प्रश्न का अंक काटा जाएगा। आपने एक क्वेश्चन किया, दो क्वेश्चन किया, तीन क्वेश्चन किया, आपने इसको सही किया, आपको 2 नंबर मिल गया, आपने इसको गलत कर दिया, इसको गलत कर दिया, तो अब आपका ये भी चला गया, मतलब 0 नंबर मिला आपको, ठीक है। तो बहुत तगड़ा वाला निगेटिव मार्किंग है। चलिए आगे देखते हैं, आगे आते हैं बच्चों। अब यहाँ पर देखिए आपका पाठ्यक्रम में क्या-क्या है। हिंदी में क्या पूछा जाएगा, सामान्य हिंदी है, हाई स्कूल परीक्षा अथवा समकक्ष परीक्षा के स्तर का होगा, हालांकि मात्र ये संयोग कहा जाएगा, हाई स्कूल के लेवल से थोड़ा सा ऊपर ही होता है, ठीक है। चलिए आगे आगे देखते हैं। बुद्धि परीक्षण, बुद्धि परीक्षण भाई रीजनिंग जो यूपी ट्रिपल एस सी पूछता है, वो हलवा नहीं होता है, पहले बता दूं। यूपी ट्रिपल एस सी का रीजनिंग हलवा नहीं होता है, अगर प्रैक्टिस नहीं होगी तो अच्छे खासे क्वेश्चन यहाँ छोड़ दोगे, ठीक है। चलो सामान्य जानकारी जीएस, जीएस में आप लोग खुद ही होशियार हैं, ठीक है भाई, देख लो, ठीक है, सब सब जानते हैं क्या क्या पढ़ना है जीएस में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फालतू टाइम नहीं बर्बाद करना है, ठीक है ना। ये तो वरीयता क्रम हो गया। सैलरी की बात कर लें तो इसके पहले जो वीडियो वाली वैकेंसी क्लियर हुई थी, मेरा खुद चाचा का लड़का, हाँ, उसमें नौकरी कर रहा है। इन हैंड सैलरी वैसे डिपेंड करता है आप शहर में हैं या गांव में आपकी पोस्टिंग है। शहर में पोस्टिंग होती है तो एच आर ए बढ़ जाता है और वहीं गांव में पोस्टिंग होती है तो एच आर ए का ही अंतर आता है। तो बाकी सारी चीज़ें सेम है। आप इन हैंड चौबीस हज़ार से अगर आप शहर में हैं तो छब्बीस हज़ार, छब्बीस हज़ार, छब्बीस हज़ार कितना, छब्बीस हज़ार पाँच सौ के बीच में पाएंगे, ठीक है। अच्छा चलिए आपको एक चीज़ और बता देते हैं, सैलरी कम लग रही है, परेशान मत होइए। हम्म, बहुत से भाई लोग इसको छूते तक नहीं हैं। चलिए अब इससे ज़्यादा क्या कहूँ, आप लोग समझदार हैं, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं। अच्छा आगे अब आपके लिए क्या है भाई, देख लेते हैं। हम्म, ये वाला मैंने स्लाइड क्यों रखा था, इसमें भी कुछ इम्पोर्टेंट है नहीं, इसमें कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, देखते हैं। इसमें देख लीजिए आप भाई, आप लोगों का सबसे बड़ा डाउट क्या सर ट्रिपल सी जो हमारा है वो फॉर्म के बाद का है, फॉर्म जब आया था और जब ख़त्म हो गया उसके बाद का है, क्या वो वैलिड है? तो आपको साफ-साफ पढ़ के बताते हैं। ये पंद्रह नंबर पढ़िए, आवेदन स्वीकार किए जाने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थी को अनिवार्य अर्हता अवश्य धारित करनी चाहिए। आवेदन की अंतिम तिथि तक धारिता, धारित अर्हता की स्वीकार ही की, अर्हता ही स्वीकार की जाएगी। आवेदन की अंतिम तिथि के बाद ग्रहण की गई योग्यता पात्रता विचारण के अंतर्गत मान्य नहीं होंगे। यहाँ साफ साफ लिखा है ट्रिपल सी प्रमाण पत्र आवेदन की अंतिम तिथि के पश्चात का मान्य नहीं होगा। तो आज के बाद कोई कमेंट में ये नहीं पूछेगा सर ट्रिपल सी कब तक वैलिड है, हम्म ट्रिपल सी कब तक वैलिड है? तो ट्रिपल सी आपका इसके अगर पहले का है तो ही ठीक है। अंतिम तिथि क्या है? उनतीस छः दो हज़ार अट्ठारह, उनतीस छः दो हज़ार अट्ठारह इसके पहले का होना चाहिए, भले ही वो अट्ठाईस छः दो हज़ार अट्ठारह का हो, आप वैलिड हो। उनतीस का भी होगा तो भी वैलिड हो, तीस का होगा तो वैलिड नहीं हो, ठीक है। अब, अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। कौन सी स्लाइड पे थे भाई?
ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। ये हो गया आपका, अगला देखते हैं। अगले में क्या है भाई, कुछ खास है क्या? ठीक है, हाँ यहाँ पे भी यही लिखा हुआ है कि ऐसे अभ्यर्थी अर्हता नहीं रखते हुए इस परीक्षा में आवेदन नहीं कर सकेंगे, कुछ खास नहीं है। ठीक है, यहाँ पर हाँ ठीक है, यहाँ पे कुछ खास नहीं है। अगला देखते हैं भाई, अगला आ गया कट ऑफ। ठीक है, कट ऑफ, तो उसके पहले, कट ऑफ के पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं। चौदह लाख बच्चों ने, चौदह लाख बच्चों ने फॉर्म भरा था, ठीक है, फॉर्म भरा था। साढ़े नौ लाख बच्चों ने पेपर दिया था, ठीक है, साढ़े नौ लाख बच्चों ने पेपर दिया था। मतलब कितने बच्चों ने छोड़ दिया? करीब करीब, हाँ, करीब करीब पाँच लाख बच्चों ने पेपर छोड़ दिया था 2018 में ही। 2018 में ही पाँच लाख बच्चों ने पेपर छोड़ दिया था। अभी मेरे कुछ सवाल हैं जिसके जवाब मैं आपसे चाहता हूं, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या है, देखते हैं कट ऑफ को। अनारक्षित, अनारक्षित मतलब भाई साहब जनरल कैटेगरी वाले 211 नंबर कट ऑफ गया था 300 में, ठीक है ना, 300 में गया हुआ है, ठीक है, ओके। उसके बाद एससी, एसटी एंड ओबीसी, ठीक है, एससी का एक सौ पचासी नंबर एंड ओबीसी का एक सौ अड़सठ नंबर, सॉरी एसटी का एक सौ अड़सठ नंबर एंड ओबीसी का 205 नंबर, 300 में 211 नंबर जनरल, बाकी उसके नीचे। भाई देवियों के ऊपर थोड़ा ध्यान देते हैं, महिलाओं के ऊपर एक सौ अंठानवे नंबर गया था। अभी मेरा बहुत शानदार क्वेश्चन आपसे बाकी है, तो मेरा क्वेश्चन ये है, आपको क्या लगता है कि इस बार जो पेपर होगा, ओह my God, ये भी तो आपको बता दूं पेपर कब होगा। तो पेपर आपका होने वाला है अगस्त 2021 में आपका पेपर होगा, ठीक है। आप इसको बिल्कुल 100% कंफर्म लेके चलो, ठीक है। भाई कोई सबूत मांगेगा क्या? कोई सबूत मांगेगा क्या? मैं कह रहा हूँ ये सबूत बहुत है, ठीक है। दूसरी चीज़, अब आप मुझे बताइए कट ऑफ जो है 211 से इस बार ज़्यादा जाएगा या कम जाएगा? मैं जो जानता हूँ, मैं जो बता रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग आप ज़रा ध्यान देना। सबसे पहली चीज़, इस पेपर में नकल हुआ था, बहुत तगड़ा हुआ था, ठीक है ना, नकल हुआ था, उसके भी साक्ष्य मेरे पास उपलब्ध हैं। अगर आप कहेंगे तो आपकी रिक्वेस्ट पे उसे मैं दिखा दूंगा। बच्चों के ओ एम आर सीट को मैच कराया गया था, ठीक है। तो जो आयोग के पास ओ एम आर सीट होती है, जो आयोग के पास ओ एम आर सीट होती है, ठीक है, उसमें और जो ओरिजिनल होती है दोनों में बहुत अंतर था, ठीक है ना, ऐसे कई बच्चों का पाया गया था। तो सबसे पहली चीज़ धांधली, तो इस बार जब पेपर होगा तो भाई सबकी हड्डियां कांप गई होंगी, अब कोई पैसा वैसा नहीं देगा, ठीक है, कोई पैसा नहीं देगा, ठीक है, अकल ठिकाने आ गई होगी। तो सबसे पहली चीज़, वो सारे बच्चे तो बाहर हो गए जो नकल वाले थे। हम्म, मानते हो कि नहीं, मानते हो कि नहीं, कमेंट करके बताना, ठीक है, कमेंट करके बताना, ठीक है। चलो आगे अब हमारा सवाल देखो, हमारा सवाल जवाब जो भी है देखो। जब नकल हुआ था तब कट ऑफ गया था 211 नंबर। नकल होने पे कट ऑफ हाई जाता है, हमेशा हाई जाएगा। और नौ लाख, साढ़े नौ लाख बच्चों ने पेपर दिया था, तो ऑब्वियसली इस बार इतने बच्चे पेपर नहीं देंगे। कम से कम 2 लाख इसमें से माइनस करो, बिल्कुल करो, आप मैं नहीं मान रहे हो, मैं बता रहा हूँ ना, 7 लाख बच्चे पेपर देंगे कम से कम, ठीक है ना, ये कम से कम है या ज़्यादा से ज़्यादा जो भी है। लेकिन कट ऑफ के बारे में अगर मैं आपसे बात करूं तो मेरी राय ये है कि इस बार 180 नंबर भी सेफ रहेगा, इस बार 180 नंबर भी सेफ रहेगा। आपकी क्या राय है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। अच्छा, प्रीवियस ईयर पेपर का सलूशन, प्रीवियस ईयर पेपर का सलूशन जो है वो मैं आपको कराऊंगा और आंसर की भी दूंगा, ठीक है ना। <coughs> सॉरी सॉरी, तबीयत थोड़ी सी ढीली है, <coughs> ठीक है। तो यहाँ <coughs> यहाँ पर आपको एक एक चीज़ समझ में आ गया है, इसके बावजूद आपका कोई भी, और हाँ सभी बच्चे लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेंगे भाई, लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे इस पे previous year paper, previous year question paper solve होगा, ठीक है ना, और आपको उसके आंसर की भी दिए जाएंगे, सब कुछ मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। तो अभी लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और कोई भी सवाल हो तो फटाफट कमेंट करिए, फटाफट कमेंट करिए, फटाफट कमेंट करिए। मैं हूं यहाँ पर बैठा हुआ आपके एक एक सवाल का आंसर देने के लिए। तो बच्चों थैंक यू सो मच. अभी भी कोई सवाल हो तो मैं हाजिर हूँ आपकी सेवा के लिए, ठीक है। अपना ख्याल रखिएगा और बाहर घूमना फिरना भी जारी रखिए मास्क लगाकर, बिना मास्क के नहीं, ठीक है ना। Bye bye, take care.